हेलो बच्चों, how are you? Welcome to Amazon Academy. और आज के अपन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे very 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 important property of inverse trigonometric functions. कौन सी वाली property? F inverse F x को डिफाइन करने वाली प्रॉपर्टी। पहले मैं एक जनरल चर्चा करूंगा और फिर बाद में इन सब की वैल्यूज कैसे निकालनी है, कैसे डिफाइन करना है और कैसे इनका ग्राफ बनाना है वो एक्सप्लेन करूंगा। एफ इनवर्स एफ एक्स को देखकर दिल में ख्याल तो यही आता है कि sir f inverse f x तो हमेशा एक्स के बराबर ही होता है। ध्यान देना, पिछले वीडियो में f of f inverse x discuss किया था मैंने, वो टोटली डिफरेंट है और एफ इनवर्स एफ एक्स यहाँ पे टोटली डिफरेंट है। दिल में ख्याल तो वापस वही आ रहा है कि f inverse of f x तो एक्स के बराबर ही आना चाहिए, बिल्कुल आना चाहिए, लेकिन अपनी डोमेन और अपनी रेंज में ही आना चाहिए। क्या मतलब, ध्यान से देखना। अगर मैं आपके सामने सवाल लिखूं sine inverse sine five pi by six, तो पहला बच्चा तो बोलता है कि सर क्योंकि f inverse of f x x के बराबर ही होता है, इसका मतलब sine inverse sine five pi by six, five pi by six की वैल्यू फाइव पाई बाई सिक्स ही आनी चाहिए। दूसरा बच्चा बोलता है कि सर मैंने तो किसी दूसरे मेथड, मेथड टू से किया है कि मुझे साइन इनवर्स का तो ध्यान नहीं, लेकिन sine five pi by six की वैल्यू मुझे ध्यान है, हाफ होती है सर, और sine inverse half pi by six होता है। इसका आंसर पाई बाई सिक्स आ रहा है, इसका आंसर फाइव पाई बाई सिक्स आ रहा है। बताओ कौन सा सही कौन सा गलत और क्यों गलत। ये वाला बिल्कुल सही है, इसमें कहीं भी कोई भी गलती नहीं है। ये वाला गलत क्यों है? क्योंकि साइन इनवर्स समथिंग कभी भी पाई बाई टू से बड़ा तो आ ही नहीं सकता। साइन इनवर्स की रेंज ही माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होती है, तो साइन इनवर्स के अंदर कुछ भी लिखा अगर आपने तो वो कभी भी कभी भी कभी भी फाइव पाई बाई सिक्स आ नहीं सकता है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि साइन इनवर्स साइन एक्स को एक्स के बराबर कहना शायद सही नहीं है। सही तो है लेकिन अपनी डोमेन में सही है। सर ये डोमेन रेंज का क्या चक्कर है, मैं समझा रहा हूं, ध्यान से समझना, इस पूरी चीज को ध्यान से समझना, पूरे चैप्टर की जान है ये वाला, ये वाली प्रॉपर्टी। ठीक है, देखो ध्यान से, साइन इनवर्स साइन एक्स, पहले तो देखो अपन निकालते हैं इसकी domain, sine inverse sine x. Domain निकालने के लिए अपन क्या करते हैं, अपन बाहर से अंदर जाते हैं। बाहर मिला अपन को साइन इनवर्स, साइन इनवर्स को डिफाइन होने के लिए क्या चाहिए कि उसके अंदर वाली चीज माइनस वन से वन बनी रहे, जो कि होती ही है, यानी साइन इनवर्स को डिफाइन होने में कोई दिक्कत नहीं है। फिर अंदर गए, अंदर मिला साइन एक्स, साइन एक्स को भी कहीं भी डिफाइन होने में कोई दिक्कत नहीं होती है, इसका मतलब इस फंक्शन की डोमेन तो आ गई आर।
डोमेन तो आ गई आर। अब रेंज निकालने के लिए क्या करते हैं अपन, रेंज निकालने के लिए अंदर से बाहर जाते हैं। तो साइन इनवर्स साइन एक्स में, वहीं पे लिखा हुआ है, चलो साइन इनवर्स साइन एक्स में ये जो अंदर वाली चीज है ये हमेशा माइनस वन से वन बनी रहती है। ये अगर माइनस वन से वन बनी रहती है और साइन इनवर्स के अंदर कोई चीज डालोगे जो माइनस वन से वन के बीच में वेरी कर रही है, तो उसका साइन इनवर्स लेने पर कहां से कहां तक वेरी करेगा, वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक वेरी करेगा। सिंपल है बिल्कुल। तो ये तो हो गई डोमेन और ये हो गई इसकी रेंज। इसीलिए पिछले वाले क्वेश्चन में ये जो मैंने समझाया था ये गलत था कि साइन इनवर्स समथिंग की वैल्यू कभी फाइव पाई बाई सिक्स नहीं आ सकती। ठीक है, तो सर करना क्या है, मैं बताता हूं करना क्या है। साइन इनवर्स साइन एक्स ये एक्स के बराबर तभी रहेगा only when, only when x की value minus pi by two और पाई बाई टू के बीच में रहे। ये स्टेप समझ में आया क्या? पिछले स्लाइड पे एग्जांपल लेके समझाया था ना कि यहां पे जब five, five pi by six लिखा तो ये गलत हो गया, लेकिन वही अगर मैं sine inverse sine pi by six की बात करता तो वैल्यू पाई बाई सिक्स आ जाती, बिल्कुल आ जाती। यानी कि sine inverse of sine x हमेशा एक्स के बराबर नहीं रहेगा, सिर्फ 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 तभी एक्स के बराबर रहेगा जब अंदर वाली चीज यानी एक्स की value minus pi by two से पाई बाई टू रहे। ठीक है, और देखना साइन इनवर्स साइन एक्स को क्या मैं साइन पाई माइनस एक्स लिख सकता हूं क्या? लिख तो सकता हूं क्योंकि साइन पाई माइनस एक्स भी साइन एक्स के बराबर ही होता है। तो क्या इसकी वैल्यू पाई माइनस एक्स के बराबर आ जाएगी क्या? नहीं, ओनली when, सिर्फ तभी आएगी जब पाई माइनस एक्स खुद पाई बाई टू और माइनस पाई बाई टू के बीच में लाई कर रहा हो। सिंप्लीफाई कर रहा हूं, यानी माइनस एक्स ये इधर गया तो बना माइनस पाई बाई टू, ये इधर गया तो बना minus three pi by two, यानी एक्स की वैल्यू लाई करी थ्री पाई बाई टू और पाई बाई टू के बीच में। फंक्शन डिफाइन कर रहे हैं अपन, एक्स की अलग अलग वैल्यूज पे फंक्शन को डिफाइन कर रहे हैं। कैसे डिफाइन किया अपन ने? साइन एक्स को साइन पाई माइनस एक्स लिख दिया, उसमें तो कोई गलती है ही नहीं क्योंकि sine pi minus theta sine theta होता है। इसको पाई माइनस एक्स में तभी लिख पाऊंगा जब पाई माइनस एक्स लाई करे किस किस के बीच में, माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू के बीच में, corresponding to which x lie करे किस किस के बीच में, पाई बाई टू और थ्री पाई बाई टू के बीच में। यहां तक क्लियर है? अब देखना मैं इसका ग्राफ बनाने जा रहा हूं, मैं इसका ग्राफ बनाने जा रहा हूं।
Pi by two, pi, three pi by two, इधर माइनस पाई बाई टू, फिर माइनस पाई, फिर minus three pi by two. ठीक है जी। मैंने ये देखा कि इस फंक्शन की वैल्यू x के बराबर आ रही है। कब? जब x लाई कर रहा है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में, यानी कि y इक्वल टू एक्स वाली लाइन आ जाएगी, लेकिन सिर्फ पाई बाई टू और माइनस पाई बाई टू के बीच में। यहां तक क्लियर। फिर मैंने देखा कि फंक्शन की वैल्यू पाई माइनस एक्स है, यानी कि अब की बार मुझे y equal to pi minus x वाली लाइन बनानी पड़ेगी। कब तक बनानी पड़ेगी? जब तक x पाई बाई टू और थ्री पाई बाई टू तक वेरी करता रहेगा। तो इसको अगर आप ग्राफ बनाओगे तो ये ऐसी स्ट्रेट लाइन आएगी, पाई से क्रॉस करती हुई थ्री पाई बाई टू तक आएगी। यहाँ भी, यहाँ ये, ये, ये भी क्लियर हो गया, ठीक है। अब मुझे बताना कि sine inverse sine x periodic function है कि नहीं है? पीरियोडिक फंक्शन है कि नहीं है? बिल्कुल है, क्योंकि साइन इनवर्स के अंदर जो आ रहा है ये खुद अपनी वैल्यू चेंज करता रहता है, चेंज करता रहता है, चेंज करता रहता है। तो अंदर वाली वैल्यू जब चेंज होती जाएगी तो उसका साइन इनवर्स लेने पर भी वैल्यू बार बार रिपीट होती जाएगी, रिपीट होती जाएगी, रिपीट होती जाएगी। यानी ये पूरा का पूरा फंक्शन ही अपनी वैल्यू रिपीट करता रहेगा। कब कब रिपीट करेगा? जब जब साइन एक्स अपनी वैल्यू रिपीट करेगा तब तब उसका साइन इनवर्स भी अपनी वैल्यू रिपीट कर लेगा। साइन एक्स अपनी वैल्यू रिपीट कब करता है? टू पाई के बाद, यानी कि इस पूरे फंक्शन का पीरियड आया टू पाई के बराबर। ये भी क्लियर, बहुत बढ़िया। ध्यान से देखो, माइनस पाई बाई टू से लेकर थ्री पाई बाई टू के बीच में कितना इंटरवल हो गया, लेंथ कितनी हो गई, टू पाई के बराबर हो गई ना। यानी यही वाला ग्राफ रिपीट करता जाएगा आगे तक। आगे कहां तक? इनफाइनाइट तक। देखा ना अपन ने, डोमेन इसकी आर है और रेंज थी माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। तो ये सेम ग्राफ रिपीट करता जाएगा आगे भी, आगे भी, और इस तरफ भी रिपीट करता जाएगा। ये बना graph sine inverse of sine x का। ग्राफ की जरूरत क्यों पड़ी सर, मैं बताता हूं। अगर आपको कोई पूछ ले कि भैया साइन इनवर्स साइन फोर की वैल्यू बताओ, तो फोर के बराबर है क्या? बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि फोर तो पाई बाई टू से बड़ा हो गया, इसकी वैल्यू कभी भी फोर आ नहीं पाएगी। तो कैसे निकालनी है? ग्राफ से निकालनी है। हमेशा साइन इनवर्स साइन समथिंग की वैल्यू ग्राफ से निकालनी है। तो देखो साइन इनवर्स साइन एक्स में एक्स की वैल्यू डाली गई है फोर, तो आप एक्स एक्सिस पे ढूंढो फोर कहां पे आएगा। फोर आएगा पाई से थोड़ा सा आगे, क्योंकि पाई तो थ्री पॉइंट समथिंग होता है, उससे थोड़ा सा आगे आएगा फोर। तो फोर पे अगर ग्राफ की वैल्यू निकालनी है तो ये वाली वैल्यू आएगी। ये वाली वैल्यू कैसे निकालूं? इस लाइन की इक्वेशन निकाल लेता हूं। इस लाइन की इक्वेशन निकाली थी मैंने, क्या आई थी? इस लाइन की इक्वेशन आई थी पाई माइनस एक्स। तो x इक्वल टू फोर डालने पर y की वैल्यू कितनी आ रही है? पाई माइनस फोर, यानी साइन इनवर्स साइन फोर की वैल्यू आएगी पाई माइनस फोर। जानता हूं मैं पहली बार में समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन अगला जो कॉस इनवर्स कॉस एक्स है उसको भी मैं एक्सप्लेन करके दिखा रहा हूं, ध्यान से समझना। काम की बात क्या है, ये ग्राफ बिल्कुल एकदम याद रखना है आपको, याद रखना है कहां कहां क्या क्या वैल्यू आती है। चलते हैं आगे, कॉस इनवर्स कॉस एक्स की बात करते हैं। तो भैया कॉस इनवर्स कॉस एक्स की डोमेन अगर मैं निकालूं, बिल्कुल क्लियरली डोमेन इसकी आएगी x belongs to R. Range अगर निकालूं तो रेंज निकालने के लिए अंदर से बाहर जाते हैं। अंदर पड़ा हुआ है कॉस एक्स जो कि रहता है माइनस वन से वन के बीच में, और माइनस वन से वन वाली चीज अगर कॉस इनवर्स के अंदर जाएगी तो वो हमेशा जीरो और पाई के बीच में वैल्यू देगा। कॉस इनवर्स की डोमेन और रेंज याद होनी चाहिए, तो जीरो और पाई ये आ गई रेंज इस फंक्शन की। क्लियर है? अब तक आपको ये बात तो समझ में आ गई होगी कि cos inverse cos x x के बराबर तभी रह पाएगा जब x की वैल्यू जीरो से पाई रहे। ठीक है, क्या मैं ये कह सकता हूं कि cos inverse cos minus x, ये जो cos x है उसको मैंने cos of minus x लिख दिया, वो तो सेम ही होता है, cos minus theta is equal to cos theta. तो ये चीज इसके बराबर है, और क्या ये चीज माइनस एक्स के बराबर है? नहीं, ये माइनस एक्स के बराबर तभी है जब माइनस एक्स लाई करे जीरो और पाई के बीच में। This is close interval. Minus x अगर जीरो से पाई के बीच में लाई कर रहा है, इसका मतलब एक्स कहां से कहां तक लाई कर रहा है? माइनस पाई से जीरो के बीच में लाई कर रहा है। अब मैं इसका ग्राफ बनाने जा रहा हूं, कैसे बना रहा हूं देखना। Zero pi two pi three pi, इधर आए तो माइनस पाई, इधर आए तो minus two pi and so on. y equal to x वाला ग्राफ बनेगा, कब कब बनेगा? जब x zero से पाई के बीच में रहेगा। तो जीरो से पाई के बीच में y इक्वल टू एक्स वाला ग्राफ बना दिया मैंने। फिर y equal to minus x वाला ग्राफ बनेगा कब कब? जब x माइनस पाई से जीरो के बीच में रहेगा। तो माइनस पाई से जीरो के बीच में y equal to minus x वाला ग्राफ बना दिया मैंने। क्लियर? अब जरा मुझे बता दो, जैसे साइन इनवर्स साइन एक्स का period, sine inverse sine x का पीरियड टू पाई था, इन द सेम वे क्या कॉस इनवर्स कॉस एक्स का पीरियड भी टू पाई नहीं है क्या? बिल्कुल है। और माइनस पाई से पाई के बीच में इस इंटरवल की लेंथ कितनी हो गई? टू पाई हो गई। यानी यही वाला ग्राफ रिपीट करता रहेगा आगे से आगे। तो ये आएगा नीचे, फिर ऊपर, फिर ऐसे चलता जाएगा आगे, राइट में भी चलता जाएगा और लेफ्ट में भी चलता जाएगा।
क्लियर हुआ? ये ग्राफ भी आपको याद रखना है। क्या काम आएगा? वैल्यू निकालने का काम आएगा। कैसे काम में आएगा देखो जरा, जगह बना लेते हैं थोड़ी। अगर आपसे कोई पूछे कि भैया कॉस इनवर्स कॉस फोर की वैल्यू बता दो, तो क्या वो फोर आएगी? नहीं आएगी, क्योंकि फोर तो पाई से बड़ा हो गया। तो कैसे निकालनी है? ग्राफ से निकाल लो, बड़ा इजीली निकलेगी। फोर देखो, कॉस इनवर्स कॉस एक्स में एक्स की वैल्यू फोर डाली गई है, तो एक्स एक्सिस पे फोर कहाँ पे है? ये रहा फोर। पाई और टू पाई के बीच में आएगा। पाई हो गया three point something, two pi हो गया सिक्स पॉइंट समथिंग, इनके बीच में कहीं फोर आएगा। तो फोर पे ग्राफ की वैल्यू ये वाली आएगी। अब ये वाली वैल्यू निकालने के लिए मुझे इस लाइन की इक्वेशन निकालनी है। लाइन की इक्वेशन निकाल सकते हो क्या? बड़ा क्लियरली दिख रहा है कि इसका स्लोप तो माइनस वन है। ऐसी वाली लाइन होगी तो स्लोप वन है, ऐसी वाली लाइन होगी तो स्लोप माइनस वन है। यानी कि ये line y equal to minus x plus c type की आएगी, minus x plus c type की, क्योंकि स्लोप माइनस वन है। सी निकालने के लिए मुझे ये पता है कि ये लाइन एक पॉइंट से पास कर रही है, कौन से? टू पाई कॉमा जीरो से पास कर रही है। तो x को टू पाई डालूंगा तो y की वैल्यू जीरो आनी चाहिए। इसका मतलब c की वैल्यू कितनी आ गई? c की वैल्यू आ गई टू पाई। यानी ये लाइन की इक्वेशन है y equal to two pi minus x. इस लाइन की इक्वेशन आई है। अभी ये प्रोसेस बहुत लंबा लग रहा है आपको, लेकिन आप थोड़ी प्रैक्टिस कर लोगे उसके बाद ही बिल्कुल छोटा लगेगा, इसमें कोई कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। तो इस लाइन की इक्वेशन आई y equal to two pi minus x. अब x की वैल्यू अगर फोर लूंगा तो y की वैल्यू कितनी आ रही है? टू पाई माइनस फोर, यानी कि कॉस इनवर्स कॉस फोर की वैल्यू आएगी भैया two pi minus four. This is the answer. समझ गए? चलते हैं टेन इनवर्स टेन एक्स पे। टेन इनवर्स टेन एक्स पे अब तक आपको आइडिया लग गया होगा कि ये सारी चीजें किस तरह से डिफाइन हो रही हैं। ये बड़ा क्लियर है कि टेन इनवर्स टेन एक्स ये x के बराबर रहेगा, लेकिन तभी रहेगा जब x की वैल्यू कहां से कहां तक रहे, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में रहे। यानी इसका अगर आप ग्राफ बनाओगे तो y इक्वल टू एक्स वाली लाइन आएगी, y इक्वल टू एक्स वाली लाइन आएगी, लेकिन कब तक आएगी? सिर्फ पाई बाई टू और माइनस पाई बाई टू के बीच में आएगी y इक्वल टू एक्स वाली लाइन। ना तो पाई बाई टू इंक्लूड है, ना ही minus pi by two include है। इसकी डोमेन निकाल के नहीं दिखा रहा हूं मैं, अब तक क्लियर हो गया आपको डोमेन कैसे निकालनी है, रेंज कैसे निकालनी है। अब देखो जरा, टेन इनवर्स टेन एक्स अपनी वैल्यू तब तक रिपीट करेगा जब जब टेन एक्स अपनी वैल्यू रिपीट करेगा। टेन एक्स अपनी वैल्यू रिपीट करता है पाई के बाद, और माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में एक पाई लेंथ का इंटरवल आ चुका है, यानी यही वाला ग्राफ आगे भी रिपीट होता रहेगा। तो इसका ग्राफ आगे ऐसे जाएगा।
फिर ऐसा जाएगा और यही ग्राफ कंटिन्यू होता आएगा, होता रहेगा लेफ्ट में भी और राइट में भी। ये हुआ ज़ीरो पाई बाई टू, ये हुआ पाई, ये हुआ थ्री पाई बाई टू, ये हुआ टू पाई, चलता जाएगा इस तरह से। वैल्यू कैसे निकालनी है, फिर से वही वाला एग्जांपल ले रहा हूं। चलो टेन इनवर्स टेन फोर की वैल्यू निकालनी है, क्या ये फोर के बराबर आएगी? नहीं आएगी, क्योंकि फोर तो जो है पाई बाई टू से बड़ा हो गया, इस फंक्शन की वैल्यू पाई बाई टू से बड़ी आ नहीं सकती। तो एक्स एक्सिस पे फोर ढूंढो कहाँ है, पाई से थोड़ा सा आगे यहाँ पे। तो फोर पे अगर मुझे ग्राफ की वैल्यू निकालनी है तो मुझे इस वाली लाइन की इक्वेशन चाहिए भैया, y equal to m x plus c कर दो, तो m तो वन है, देखो ऐसी वाली y equal to x के पैरेलल है सारी लाइन, तो इसकी equation y equal to x plus c type की आएगी, और ये पाई कॉमा जीरो वाले पॉइंट से पास हो रही है तो c की वैल्यू आ गई माइनस पाई। कैलकुलेशन में आपको मैं उलझा नहीं रहा हूं, मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूं, ये y equal to x minus pi equation आ गई। देखो ना पाई कॉमा जीरो से पास हो रहा है। अब फोर एक्स की वैल्यू फोर डालोगे तो टेन इनवर्स टेन फोर की वैल्यू आ गई फोर माइनस पाई। क्लियर हुआ? बहुत बढ़िया। Cot inverse cot x directly बता रहा हूं अब मैं। अच्छा, इस वाले फंक्शन की डोमेन और रेंज और लिख लेते हैं। टेन इनवर्स टेन एक्स की डोमेन क्या आएगी? वही डोमेन आएगी जो टेन एक्स की डोमेन होती है। टेन एक्स की डोमेन होती है x belongs to R minus two n plus one pi by two. Range तो आपको ग्राफ से दिख रही होगी, रेंज है माइनस पाई बाई टू से pi by two open interval, ठीक है। Cot inverse cot x directly मैं ग्राफ बना के दिखा रहा हूं, आप खुद एक बार घर पे इंटरप्रेट करके देखना कि ये कैसे हुआ। कॉट इनवर्स कॉट एक्स की वैल्यू एक्स आएगी, लेकिन तभी आएगी जब एक्स लाई करेगा जीरो से पाई के बीच में। याद आया कॉट एक्स की डोमेन और रेंज? तो जब एक्स जीरो से पाई के बीच में लाई करेगा तब y equal to x वाली लाइन बनेगी, लेकिन ना तो पाई वाला पॉइंट इंक्लूड है ना ही जीरो वाला पॉइंट इंक्लूड है। क्या मैं कह सकता हूं इसका पीरियड पाई आएगा? जो कॉट एक्स का पीरियड है वही कॉट इनवर्स कॉट एक्स का पीरियड आ जाएगा। पाई के बाद कॉट एक्स अपनी वैल्यू रिपीट करेगा तो उसका कॉट इनवर्स लेने पर भी वैल्यू रिपीट होनी शुरू हो जाएगी। यानी कि जीरो से पाई के बीच में तो y equal to x वाली लाइन बनेगी और यही लाइन आगे भी रिपीट होती रहेगी, आगे भी रिपीट होती रहेगी और पीछे भी रिपीट होती रहेगी। समझ गए क्या? थोड़ा सा थोड़ा सा टिपिकल है, बाकी सब चीजों से थोड़ा सा हटके है, इसलिए ध्यान से समझना, ध्यान से करना। और हाँ, एक बार ये सारे ग्राफ खुद से बना के देख लोगे कि ये वैल्यूज क्यों आ रही है, फिर क्लियर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सेक इनवर्स सेक एक्स के बारे में क्या ख्याल है? अच्छा, उसकी डोमेन फिर से बता दो, डोमेन क्या आएगी इसकी? वही डोमेन आएगी जो कॉट एक्स की आती है। कॉट एक्स की डोमेन क्या होती है? X belongs to R minus n pi.
ग्राफ से देख के बता दो रेंज क्या आ रही है। रेंज आ रही है जीरो से पाई ओपन इंटरवल, ठीक है। सेक इनवर्स सेक एक्स की बात करूं, डोमेन क्या आएगी? वही डोमेन आएगी जो सेक एक्स की होती है, यानी कि x belongs to R minus two n plus one pi by two, ठीक। रेंज क्या आएगी? रेंज वही आएगी जो सेक इनवर्स एक्स की होती है। सेक इनवर्स एक्स की रेंज क्या होती है? जीरो से पाई, लेकिन बीच में पाई बाई टू नहीं होता है। क्लियर? तो कुछ कुछ कॉस इनवर्स कॉस एक्स के जैसा ग्राफ बनेगा इसका, इसी टाइप का, इसी टाइप का, लेकिन इसमें कुछ बातें ध्यान देने की हैं। क्या बातें ध्यान देने की है? आइडिया लग गया होगा आपको। इस टाइप का ग्राफ बनता जाएगा। ये पॉइंट आएगा जीरो, ये वाला आएगा पाई, ये वाला आएगा टू पाई, ये वाला आएगा थ्री पाई, ये वाला आएगा फोर पाई। सिमिलरली लेफ्ट में भी ये माइनस पाई, ये वाला minus two pi and so on, लेकिन बीच में एक पाई बाई टू पे एक पॉइंट एक्सक्लूड होगा। सिमिलरली आगे थ्री पाई बाई टू पे भी एक पॉइंट एक्सक्लूड होगा, डोमेन में नहीं है, ये देखो two n plus one pi by two कोई भी लोगे डोमेन में नहीं है। उसी तरह से two pi plus pi by two, फिर four pi minus pi by two, यानी कि पाई बाई टू की लेंथ पर जितने भी पॉइंट है वो सारे के सारे इस ग्राफ से एक्सक्लूड हो जाएंगे। वैल्यू निकाल के दिखाऊंगा एक आध, चलो आगे क्वेश्चन करूंगा उसमें निकाल के दिखाऊंगा, ठीक है। In the same way cosec inverse cosec x, इसकी डोमेन बता दो भैया। इसकी डोमेन आएगी x belongs to R minus n pi, यानी वही वाली डोमेन जो कोसेक एक्स की होती है। इसकी रेंज बता दो भैया, इसकी रेंज आएगी माइनस पाई बाई टू से pi by two minus zero, जो कोसेक इनवर्स एक्स की होती है। सेक इनवर्स एक्स और cosec inverse x same same कहानी है लगभग। इसका ग्राफ भी कुछ कुछ आपको साइन इनवर्स साइन एक्स के जैसा दिखेगा, थोड़ा बहुत फर्क आएगा, थोड़ा बहुत। कहां कहां पे फर्क आएगा? देखो जीरो इसकी डोमेन में नहीं है, जीरो पॉइंट एक्सक्लूड हो जाएगा। ये वाला पॉइंट पाई बाई टू, ये वाला पॉइंट भी एक्सक्लूड हो जाएगा, पाई इसकी डोमेन में नहीं है। फिर ये टू पाई इसकी डोमेन में नहीं है, फिर ये थ्री पाई इसकी डोमेन में नहीं है। ये सारे के सारे पॉइंट इस ग्राफ से एक्सक्लूड होते जाएंगे और कभी भी कोई भी आपको वैल्यू निकालनी हो तो ग्राफ से बड़ी इजीली निकल जाएगी। छह के छह फंक्शंस का एफ इनवर्स एफ एक्स मैंने डिफाइन किया है। This is the most important property of this whole chapter, इसको ध्यान से समझें। क्वेश्चन देखो जरा, फाइंड द वैल्यू ऑफ, सबकी एक ही वैल्यू निकालने को बोला है, तो साइन इनवर्स साइन एट की वैल्यू निकालने के लिए क्या करूं, ग्राफ पे जा रहा हूं मैं, किसका, साइन इनवर्स साइन एक्स का ग्राफ निकाल रहा हूं मैं, ये वाला एट, एट का। अच्छा अब सोचो एट कहां पे आएगा, ये पाई है, ये वाला टू पाई है, ये वाला फाइव पाई बाई टू है और ये वाला है थ्री पाई, तो एट यहाँ कहीं आएगा, यहाँ कहीं। फाइव पाई बाई टू कितना होता है निकालो। फाइव पाई बाई टू का मतलब five into three point one four upon two, three point one four जो है वो वन पॉइंट फाइव समथिंग आएगा, फाइव से मल्टीप्लाई किया तो सेवन पॉइंट फाइव समथिंग, यानी कि फाइव पाई बाई टू के आगे आएगा एट। अब एट पे अगर मुझे ग्राफ की वैल्यू निकालनी है तो मुझे इस वाली लाइन की इक्वेशन चाहिएगी। डायरेक्टली लिख रहा हूं कैसे, y equal to minus x तो आएगा क्योंकि नेगेटिव स्लोप वाली लाइन है, और ये थ्री पाई से पास हो रही है तो यहाँ पे प्लस का आ जाएगा थ्री पाई, यानी x को एट डालने पर y की वैल्यू कितनी आई, थ्री पाई माइनस एट डाल देते हैं यहाँ पर, इसकी वैल्यू आई थ्री पाई माइनस एट। चलो आगे कॉस इनवर्स कॉस नाइन, तो ग्राफ पे चलते हैं कॉस इनवर्स कॉस एक्स के। नाइन कहाँ पे आएगा, थ्री पाई से थोड़ा पहले आएगा, यहाँ कहीं आएगा नाइन। नाइन पे अगर ग्राफ की वैल्यू निकालनी है तो मुझे इस वाली लाइन की इक्वेशन चाहिए। इस लाइन की इक्वेशन क्या आएगी, ये तो वन स्लोप वाली लाइन है, तो y equal to x plus कुछ कांस्टेंट, वो कांस्टेंट कितना आएगा, माइनस टू पाई आएगा, y is equal to x minus two pi. समझ में आ रहा है कैसे निकाल रहा हूँ? नहीं समझ में आया तो देखो ये मेथड बताया था मैंने, इसकी एक दो बार प्रैक्टिस करोगे तो लाइन की इक्वेशन बड़ी जल्दी से निकल जाएगी। तो वैल्यू x की वैल्यू जब नाइन डालूंगा तो वैल्यू कितनी आ रही है, नाइन माइनस टू पाई डाल देते हैं यहाँ पे, इसकी वैल्यू आई कितनी, nine minus two pi. Tan inverse tan दस, तो टेन इनवर्स टेन एक्स का ग्राफ निकालते हैं। अब आगे कहीं जाकर दस कहाँ पे आएगा, दस आएगा भैया थ्री पाई और फोर पाई के बीच में कहीं। थ्री पाई पे लाइन ऐसी क्रॉस हो रही होगी तो थ्री पाई और फोर पाई के बीच में कहीं दस आएगा, यानी मुझे इस वाली लाइन की इक्वेशन चाहिए। इस लाइन की इक्वेशन क्या आएगी, एक्स माइनस थ्री पाई, तो एक्स को टेन डालूंगा तो वैल्यू आई टेन माइनस थ्री पाई, ये बन गया कितना, टेन माइनस थ्री पाई। देखो ये ग्राफ क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपको पूछा जाए कि टेन इनवर्स टेन टू बता दो, तो वो तो आप सोच के भी निकाल सकते हो कि टू की वैल्यू पाई बाई टू से ऊपर जा रही है तो कहाँ पे मुझे ऑब्जर्व करके निकालना है। लेकिन जब इतनी बड़ी बड़ी वैल्यूज हों एट टेन नाइन, इन वैल्यूज को अगर ग्राफ से निकालोगे तो जल्दी निकलेगी और गलती होने के चांसेस कम रहेंगे। कॉट इनवर्स कॉट एट निकालना है तो कॉट इनवर्स कॉट एक्स के ग्राफ पे आ गया मैं। अब एट कहाँ पे आएगा, एट आएगा थ्री पाई और फोर पाई के बीच में कहीं, थ्री पाई से फोर पाई के बीच में ऐसा कोई ग्राफ बनेगा, सॉरी एट आएगा थ्री पाई से पहले, सॉरी यहां पे आएगा कहीं एट। क्या निकालना है अपन को, कॉट इनवर्स कॉट एट निकालना है, ठीक है। तो कॉट इनवर्स कॉट एट यहाँ पे आएगा, तो यानी मुझे ग्राफ की वैल्यू निकालने के लिए इस वाली लाइन की इक्वेशन चाहिए। ये लाइन की इक्वेशन है एक्स माइनस टू पाई।
तो x को एट डाला तो बन गया एट माइनस टू पाई, इसकी वैल्यू आ गई कितनी, एट माइनस टू पाई। आगे बढ़ते हैं भैया, सेक इनवर्स सेक टेन, <clears throat> ये रहा टेन कहाँ पे आएगा, थ्री पाई और फोर पाई के बीच में कहीं आएगा टेन। टेन पे अगर ग्राफ की वैल्यू निकालनी है तो मुझे इस वाली लाइन की इक्वेशन चाहिए, इस लाइन की इक्वेशन क्या आएगी, एक तो माइनस एक्स आएगा, प्लस में आ जाएगा फोर पाई, तो एक्स को टेन डालूंगा तो ये बन गया फोर पाई माइनस टेन, इसकी वैल्यू आ गई four pi minus ten. Cosec inverse cosec five, five कहाँ पे आएगा, ये पाई के बाद आया थ्री पाई बाई टू, तो थ्री पाई बाई टू का मतलब three into three point one four upon two, इसकी वैल्यू आएगी वन पॉइंट फाइव समथिंग, थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो फोर पॉइंट फाइव समथिंग, यानी फाइव जो है वो थ्री पाई बाई टू के बाद में आएगा, यहाँ कहीं आएगा फाइव। कैसे निकाला समझ रहे हो ना? तो फाइव पे ग्राफ की वैल्यू निकालने के लिए मुझे इस वाली लाइन की इक्वेशन चाहिए, y equal to positive slope है, x लिख दिया, और टू पाई कॉमा जीरो से पास हो रही है तो x minus two pi, x की वैल्यू फाइव डालूँ तो five minus two pi value आ रही है, यानी इसकी वैल्यू आई फाइव माइनस टू पाई। अब सबको ऐड कर देना, बड़ा इजीली आंसर आ जाएगा। इंपॉर्टेंट क्या था, इंपॉर्टेंट ये था कि tan inverse tan x, sine inverse sine x हमेशा x के बराबर नहीं होता है। अगर इसके अंदर आपको कोई बड़ी सी वैल्यू निकालनी है तो ग्राफ का सहारा लो, और जो भी छह ग्राफ बनाए हैं मैंने उन सबको एक एक बार बना के देखो, उनमें कोई भी रैंडमली पॉइंट लेकर उस लाइन की इक्वेशन निकाल के देखो कैसे निकालनी है, उस पॉइंट को उस लाइन में पुट करके y की वैल्यू निकालो। इतनी एक्सरसाइज कर लो, ये पूरी प्रॉपर्टी आपको क्लियर हो जाएगी। जरूर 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 करना, ये most important property of inverse trigonometric functions है। Clear? Thank you watching, thank you for watching this video. Happy learning.
For detailed videos, daily practice problems and live chat, visit academy.amazon.in or download the app.